हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं धर्मेंद्र और आप देख रहे हैं चैनल urexam goli। आप सभी का आपके अपने चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो जैसे कि दोस्तों आप लोग जान गए होंगे कि हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं आपके बिहार पुलिस रिजल्ट 2019 के बारे में। जी हाँ दोस्तों, उम्मीद है कि आप लोगों ने आपका रिजल्ट चेक कर लिया होगा। आपका रिजल्ट कल ही डिक्लेयर कर दिया गया था। हालांकि उम्मीद तो कल की नहीं थी, उम्मीद तो आपके जून लास्ट वीक तक की थी, जैसे कि हमको इन्फॉर्मेशन कलेक्ट हो रही थी। बट दोस्तों उम्मीद से पहले ही आपका रिजल्ट आ गया, अच्छी बात है। लेकिन दोस्तों आपका रिजल्ट आया है तो बहुत से कैंडिडेट पास हुए हैं और बहुत से कैंडिडेट फेल भी हुए हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पर एक चीज मिस्टेक समझ में आ रही है, सामने निकल के आ रही है। कोई बोला है कि सर बिहार पुलिस में धांधली चली है, तो कोई बोला है सर रिजल्ट में मिस्टेक है। तो जी हाँ दोस्तों, ऐसी कुछ चीजें समझ में आ रही हैं, इससे ऐसा लग रहा है कुछ ना कुछ प्रॉब्लम तो जरूर है, या फिर धांधली या फिर आपकी गलती या फिर कोई और प्रॉब्लम, बट है जरूर। इसके हम आपको प्रूफ दिखाने वाले हैं। लेकिन दोस्तों आप लोगों से बोलें, यदि आप RTI लगाना चाहते हैं, जैसे कि बहुत से कैंडिडेट ने बोला था मेरे से, सर आप मेरी RTI लगा दीजिए, कैसे लगाते हैं? तो दोस्तों उन लोगों ने एड्रेस सेंड की और मैंने लगा भी दी बाकायदा। और यदि आप भी लगाना चाहते हैं तो आपको मैं बताऊंगा कि आपको क्या करना होगा। आपकी इन्फॉर्मेशन देने के लिए आपको रजिस्ट्रेशन कराना होगा। तो दोस्तों आपको हर एक चीज़ पता चलने वाली है इस वीडियो में। और इसके साथ साथ दोस्तों आपको पता होगा कल मैंने पोल क्रिएट किया था आपके रिजल्ट आते ही। जी हाँ दोस्तों, जिसमें बोला था कि आपका सिलेक्शन कितने मार्क्स पर हुआ है, आप अपने कमेंट करके बताएं, पोल में आप वोट डालें। तो दोस्तों बहुत से कैंडिडेट ने वोट डाला है, उनके अनुसार आखिरकार आपका कट ऑफ किया जा रहा है, आप हम इस वीडियो में वो भी देखने वाले हैं। तो दोस्तों आप इस वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक बने रहें। चलिए हर एक चीज को डिस्कस करते हैं। फ्रेंड्स आप चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब अवश्य करें, साइड में बेल आइकन दिख रहा होगा उसको प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिले। और इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दें ताकि अधिक से अधिक लोगों तक यह इन्फॉर्मेशन पहुंच सके, और लाइक जरूर करें। तो डियर फ्रेंड्स बात करें आपके कमेंट की, तो मेरे पास कमेंट भी अलग अलग तरीके के आ रहे हैं। जैसे कि यहाँ पे अरविंद जी बोलते हैं कि सर मेरा दरोगा पास है बट कांस्टेबल नहीं, यहाँ पर सेटिंग वाले ही रिजल्ट हुआ है। यहाँ पर जिनके पास परीक्षा से पहले आंसर किया गया था उन्हीं का रिजल्ट हुआ है। और यहाँ पर बहुत सी चिंता की बात नहीं सर, झूठा दिलासा मत दीजिए, सबको सेटिंग से रिजल्ट तो आया है। तो दोस्तों ऐसे ऐसे कमेंट्स आ रहे हैं मेरे पास, इसलिए मैं आपको वीडियो लेकर आया हूँ। अब दोस्तों इसी प्रकार से मेरे पास और कमेंट आए हैं, जैसे कि यहाँ पे मुकेश कुमार जी बोलते हैं सर रिजल्ट फाइनल आया है, अभी कुछ बाकी सेकंड है, या फिर आप फर्स्ट क्या लिस्ट आएगा क्या, प्लीज ऐसे कुछ कमेंट करके आ रहे हैं कि सर और भी आएगा रिजल्ट। तो आपको भी इस चीज़ का इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं दोस्तों। आप लोगों का आ गया रिजल्ट, अब नहीं आना कोई लिस्ट, जो था वो आ गया। ओके, आप लोग कैंडिडेट की संख्या देख सकते हैं, पांच गुना कैंडिडेट सेलेक्ट करने थे, हो गए हैं। अब दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं सर RTI करवाना है, कैसे करना है, प्लीज रिप्लाई मी सर। तो दोस्तों इसलिए मैं इस वीडियो को लेकर आया कि ताकि आपकी पूरी सी पूरी हेल्प मैं कर सकूं। अब दोस्तों और नेक्स्ट कमेंट क्या है, मेरा चौहत्तर सही था फिर भी नहीं हुआ, बिहार में पूरा सेटिंग वालों का हुआ है, ऐसा कहना है।
करण कुमार जी का। तो दोस्तों आपको बता दें यहाँ पर करण जी की ही प्रॉब्लम नहीं है, ऐसे बहुत से कैंडिडेट हैं जो मेरे पास कमेंट कर रहे हैं कि सर मेरे मार्क्स हैं, मेरे से कम वालों का हुआ है और मेरा नहीं हुआ। यहाँ पर फिर देखिए आप, लाल बाबू जी भारती बोलते हैं सर मेरा 71 राइट था एससी में, फिर रिजल्ट नहीं आया। अब दोस्तों आपने देखा कि इनके इतने मार्क्स हैं, इसके बावजूद भी रिजल्ट नहीं आया। अब मैं आपको दिखाता हूं वो पोल जहां पर एससी वाले यहां पर कम मार्क्स में भी सिलेक्ट हुए हैं, करीबन 50%, मतलब कि 50 से 55 वाला वोट डाला है कि मेरा सिलेक्शन हो गया। और यहाँ पर एससी से आप देखिए कि इकहत्तर में इनका नहीं हुआ, तो यहाँ पर कोई ना कोई मिस्टेक्स जरूर है। चलिए हम देखते हैं बोर्ड को कि आखिरकार किसने डाला है कि एससी में उसका 50 से 55 में हो गया, कितने लोगों ने डाला है। क्योंकि दोस्तों आप लोगों के कमेंट बहुत ज़्यादा है, इसलिए मैं हर किसी का रिप्लाई तो नहीं दे पाता, सॉरी। इसके लिए मैं एक और वीडियो लाऊंगा ताकि और से और अधिक से अधिक मैं आपके रिप्लाई दे सकूं। तो फ्रेंड्स आप देख पा रहे होंगे हम आ गए हैं urexam goli की कम्युनिटी टैब पर, जहां पे कल पोल क्रिएट किए गए थे और जिसमें कैंडिडेट ने वोट भी डाला है। यहाँ पर एक फीमेल वाला डाला था, तो दोस्तों आप फीमेल का देख सकते हैं, यहाँ पर फीमेल ने वोट किया है, मतलब कि ऐसी तैतीस तेरह प्रतिशत फीमेल हैं जिनका सिलेक्शन हो गया है यूआर कैटेगरी से 33 से 40 नंबर के बीच, मतलब कि इनका कट ऑफ 33 से 40 के बीच ही रहा है। यहाँ पर 53 वोट्स पड़े हैं। जी हाँ दोस्तों, फीमेल यूआर कैटेगरी का कट ऑफ रहा है आपका 33 से 40 के बीच। इसी प्रकार से आप यहाँ पे देख सकते हैं बिहार पुलिस एग्जाम में आपके मार्क्स कितने, यहाँ पे मैंने बोला था एसटी कैटेगरी वाले मेल, तो दोस्तों यहाँ पर 50 से 55 वालों ने 3% वोट डाला है, मतलब कि यहाँ पर एसटी का कट ऑफ 50 से 55 के बीच गया है। जैसे कि यहाँ पे हमको वोट शो हो रहे हैं, यहाँ पर सिलेक्शन हुआ है बच्चों का एसटी का। अभी हमने देखा था एससी कैटेगरी से जो बंदे थे चौहत्तर और इकहत्तर वाले, उनका सिलेक्शन नहीं हुआ था। चलिए आगे देखते हैं आखिरकार चौहत्तर इकहत्तर वालों के यहाँ पर सिलेक्शन हुआ है कि नहीं। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे कि कल मैंने बोर्ड जो पोल क्रिएट किया था कि आखिरकार एससी कैटेगरी से यदि आप मेल हैं तो आपका बोर्ड डालिए कितने में आपका सिलेक्शन हुआ है। तो दोस्तों आप यहाँ पे आंखें खोल के देख लीजिए, अब भी मैंने दिखाया था आपको कमेंट कि सर मेरा इकहत्तर में, मेरा चौहत्तर में नहीं हुआ सिलेक्शन, और यहाँ पे कैंडिडेट ने बोर्ड डाला है कि सर मेरा 45 से पचास में हो गया सिलेक्शन। एससी कैटेगरी और आपके मेल की बात कर रहा हूँ, यहाँ पर 45 से 50 में 10% लोगों ने वोट डाला है कि मेरा सिलेक्शन हुआ है। और अभी मैंने आपको दिखाया था क्या कमेंट्स बॉक्स में कि सर मेरा चौहत्तर था, सर मेरा इकहत्तर था, तो मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ है। आप दोस्तों या तो ऐसा हो सकता है कि आप अपने मन से बोल रहे हो कि मेरा इकहत्तर या चौहत्तर था और आपको सही सही पता नहीं है आपके मार्क्स कितने थे, तो आपको क्या करना होगा, आपको लगाना होगा RTI, right to education act के तहत आप आरटीआई लगा सकते हैं, जिसमें आपको बाकायदा पता चल जाएगा कि आखिरकार आपके नंबर आए थे कितने, कि आप सिर्फ ऐसे ही बोल रहे हो कि मेरे मार्क्स चौहत्तर से तिहत्तर के बीच हैं, इकहत्तर हैं। क्योंकि दोस्तों जब यहाँ पर 45 से 50 के बीच में सिलेक्शन हो रहा है कैंडिडेट का, तो आपका भी जाहिर सी बात है कट ऑफ तो कट ऑफ रहता है, आपका भी सिलेक्शन 45 से 50 के बीच में होना था, लेकिन आपके इकहत्तर और चौहत्तर आए हैं आपके हिसाब से, तो आपको जानना जरूरी है आरटीआई के माध्यम से कि आखिर आपके इतने मार्क्स आए थे कि नहीं। आप दोस्तों बहुत से बहुत कमेंट्स ऐसे आ रहे हैं, सर मेरा आरटीआई लगा दीजिए, मेरा आरटीआई लगा दीजिए।
क्योंकि मैं अभी तक बहुत से कैंडिडेट का लगा चुका हूं, कम से कम 10 से 15 कैंडिडेट का। तो दोस्तों आपको बता दें, यदि आपको RTI लगवाना है तो आप जाइए इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां पर एक लिंक होगा, वहां पर लिंक पर आप क्लिक करेंगे तो आपको रजिस्ट्रेशन कुछ चार्ज देना होगा, जैसे कि RTI का और हमारे यहाँ पर जो हम लगाएंगे उसका चार्ज। जैसे ही आप वहाँ पर क्लिक करेंगे और वो चार्ज फिल करेंगे तो आपके समक्ष एक पेज आएगा जिसमें एक लिंक होगी। जी हाँ दोस्तों, आपको उस लिंक पर जाना है और वहां पर आपको अपनी डिटेल्स फिल करनी है, जैसी जैसी मैंने मांगी है। आपका ईमेल आईडी रिक्वायर्ड रहेगा, आपका आवेदन से संबंधित सारी इन्फॉर्मेशन आपको देनी होगी, आप कहाँ से बिलोंग करते हैं, आपका प्रखंड क्या है, जिला क्या है, आपका पिन कोड क्या है, वगैरह वगैरह, रोल नंबर, एनरोलमेंट नंबर, हर एक इन्फॉर्मेशन आपको वहाँ पे देनी होगी और आप सबमिट कर दीजिएगा। आपकी हर एक जानकारी गोपनीय रहेगी, कोई बंदा देख नहीं सकता। यहाँ पर सारा का सारा डाटा हमारे पास कलेक्ट हो जाता है। तो ओके फ्रेंड्स, आप जाइए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर लिंक है। यदि आप चाहते हैं कि सर मेरी RTI लगाइए, मुझे नंबर चेक करने हैं, तो बिल्कुल बाकायदा आपकी RTI लगाई जाएगी। आप चिंता ना करें, ताकि आपको पता तो चले कि आखिरकार मैं अपने मन से ही बोल रहा हूँ, इतने मार्क्स हैं या फिर धांधली चली या फिर कुछ गड़बड़ी है, कुछ ना कुछ जरूर हो गया। तो अपने आप से ही आप समझ रहे हैं कि मेरे इतने मार्क्स हैं और इतने हैं नहीं आपके, या फिर धांधली हुई है, सीधी बात। ओके, चलिए हम देखते हैं नेक्स्ट कैटेगरी का कट ऑफ कितना रहा। तो दोस्तों ईबीसी का देखिए, ईबीसी का यहाँ पर 21% लोगों ने वोट किया है कि सर मेरा 60 से 65 के बीच में सिलेक्शन हो गया। तो दोस्तों ईबीसी का कट ऑफ 60 से 65 के बीच में गया है, इससे ज़्यादा कट ऑफ नहीं गया। अब यहाँ पे मोर देन है तो इतने पे तो होता ही है। यहाँ पर सबसे कम देखना है हमको आखिरकार कितने में हुआ सिलेक्शन, 60 से 65 के बीच में हो गया है बच्चों का सिलेक्शन ईबीसी कैटेगरी से। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। तो दोस्तों आप आगे भी देख सकते हैं यहाँ पर, यहाँ पर बीसी का कट ऑफ है। बीसी का भी दोस्तों 50 से 55 के बीच में कैंडिडेट का आ रहा है, सर मेरा हो गया। यहाँ पर बीसी से 11% लोग हैं जिनका 50 से 55 के बीच में सिलेक्शन हो गया। और आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों सबसे लास्ट यूआर का कट ऑफ। जी हाँ दोस्तों, यूआर का कट ऑफ बहुत बड़ी बात है कि यहाँ पर 80% लोगों ने कमेंट किया है दोस्तों। या तो फिर ऐसा हो सकता है, अभी हम इतना नहीं मान सकते, RTI के माध्यम से हमको पता चलेगा। यहाँ पर 55 से 60 के बीच में कमेंट किया है बच्चों ने। हालांकि मेरे को इतना पॉसिबल नहीं लग रहा है, इसलिए मैं इसको नहीं मान सकता, लेकिन अभी तक हमने यहाँ पर देखा वोल्टेज भी अच्छे डले हैं, करीबन 60, 70, 65 ऐसे इस टाइप से वोट्स वगैरह पड़े हैं। तो यहाँ पर हम इन चीज़ों को मान सकते हैं। यूआर का कट ऑफ थोड़ा हाई भी गया होगा यहाँ पर, लेकिन कमेंट में आया है कि 55 से 60 के बीच 80% लोगों का रहा है यूआर का। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए डियर फ्रेंड्स मैं आपको बताता हूं कि आप कैसे जाएंगे और रजिस्टर कर देंगे अपने आप को कि RTI लगाई सर मेरी। चूंकि दोस्तों यदि आपके साथ ऐसा हुआ है कि आपके नंबर 70 हैं, 80 हैं या फिर आपके नंबर 60 हैं और आपका सिलेक्शन नहीं हुआ, तो दोस्तों आप सभी से रिक्वेस्ट है आप RTI जरूर लगाएं। यहाँ से नहीं तो कहीं और से लगाएं, बट RTI जरूर लगाएं। यहाँ से लगाएंगे तो इकट्ठा डाटा अवेलेबल होगा, हम एनालिसिस कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो प्लीज़ RTI ज़रूर लगाएं, क्योंकि ऐसा नहीं हो सकता कि किसी का सिलेक्शन 60 में हो जाए और किसी का सिलेक्शन 74 में ना हो। दोस्तों यहाँ पर या तो बहुत बड़ा घपला है, या यूं कहें कि आपको अपने आप पे खुद आप नहीं बता सकते कि आपने सही सही कितने किए थे, आप अपने मन से बोल रहे हो। आरटीआई लगाओगे तो आपको बाकायदा पता चल जाएगा कि आपके मार्क्स कितने थे, आपका कट ऑफ कितना गया है। ओके, तो आरटीआई जरूर लगाएं। चलिए आरटीआई आपको कैसे लगाना है, सबसे पहले आपको जाना है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। चलिए हम आपको बताते हैं कैसे जाओगे। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं हम आ गए हैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। जी हाँ फ्रेंड्स, जैसे ही आप शो मोर करके आओगे तो यहाँ पर आपको एक लिंक दिखेगी, यहाँ पर इस पर आपको क्लिक करना है। Okay, bihar police RTI link. जैसे ही दोस्तों आप लिंक पर क्लिक करोगे तो आपके समक्ष ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। अब आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर बॉय नाव पर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो आपके समक्ष ऐसा इंटरफेस आएगा जिसमें आपको डालना है अपना नाम, अपना ईमेल आईडी जिस पे आप आरटीआई चाहते हैं, आपको रिप्लाई मिलेगा वो, और आपको मोबाइल नंबर। इतना सबको डालने के बाद दोस्तों आपको कहाँ पर क्लिक करना है, आपको क्लिक करना है नेक्स्ट पर। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे हर एक चीज़ फिलअप कर ली है। आपको हाइड इसलिए की, की, की हुई क्योंकि यहाँ पर एक गोपनीयता है दोस्तों। आप लोग भी अपनी जब करेंगे तो आपको पता चल जाएगा, यहाँ पर कोई का कोई शेयर नहीं कर सकता, ना ही देख सकता है। ओके, तो आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो आपके समक्ष यहाँ पर पेमेंट के ऑप्शन शो हो जाएंगे। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं आपके लिए पेमेंट के लिए बहुत से ऑप्शन शो हैं, आप जिस चाहे उस माध्यम से यहाँ पर पेमेंट कर सकते हैं। टोटली यहाँ पे ट्वेंटी फाइव रुपीज़ आपके कटेंगे क्योंकि यहाँ पर ये ट्रांजैक्शन चार्ज ले लेता है। अब दोस्तों आप चाहें तो यहाँ पर क्या गूगल पे, फोन पे या फिर आप पेटीएम, तीनों के माध्यम से यहाँ पर कर सकते हैं। ओके, या फिर आप चाहें तो यहाँ पर क्यू आर कोड है, इसको स्कैन करके कर सकते हैं पेमेंट। या फिर आप चाहें कि सर मैं इनसे नहीं कर सकता, मेरे पास और दूसरे ऑप्शन हैं, तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके समक्ष और भी ऑप्शन आ जाए। आपको दोस्तों यहाँ पर क्रेडिट कार्ड है, डेबिट है, नेट बैंकिंग है, वॉलेट से पे लेटर है। आप किसी को एक को क्लिक कर लें जो आपके पास हो। जैसे कि हमने यहाँ पे क्या किया है, डेबिट कार्ड। अब दोस्तों डेबिट कार्ड में आपको यहाँ पर वो नंबर डालना है जो कि आपके एटीएम कार्ड के ऊपर रहता है, बारह चौदह नंबर का, वो आपको यहाँ पर डालना है। यहाँ पर कब एक्सपायर हो रहा है आपका कार्ड वो डालना है। यहाँ पर आप उसका मंथ रहेगा, यहाँ पर उसका ईयर रहेगा, और यहाँ पर तीन अंक का वो सीवीवी कोड होता है वो डाल देना है, और आपको पे नाउ पर क्लिक कर देना है। इतना आप करेंगे तो आपके समक्ष एक पेज आएगा जिसमें एक लिंक होगी, आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे और अपनी इंफॉर्मेशन सारी की सारी ऐड कर देंगे। तो फ्रेंड्स आप देख पा रहे होंगे मेरे पास ये पेज आ गया, मैंने जैसे ही पेमेंट की है। जी हाँ दोस्तों, आपके पास भी ऐसे ही पेज आएगा। आपको यहाँ पर इस लिंक पर क्लिक कर देना है टेस्ट देने के लिए, मतलब कि आपकी इन्फॉर्मेशन देने के लिए जो हम आरटीआई में देंगे आपकी, है ना। आपको यहाँ पर क्लिक कर देना और इसको पढ़ लेना है कि आरटीआई लगने के बाद आपका पैसा वापस नहीं होगा। यदि आपकी आरटीआई रिजेक्ट होती है किसी रीजन बस तो इसकी जिम्मेदारी कोई नहीं लेगा। यहाँ पर इन चीज़ों को पढ़ लेना। ओके, तो दोस्तों आप यहाँ पर क्लिक करेंगे जे है। जैसे मैंने यहाँ पर क्लिक किया तो देखिए मेरे समक्ष यहाँ पर गूगल फॉर्म शो हो रहा है, मतलब कि यहीं पर मेरे को अपनी इन्फॉर्मेशन देनी है। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं सबसे पहले आपका यहाँ पर ईमेल मांगा जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर वही ईमेल डालना जो कि आप RTI में देना चाहते हैं जिस पे आपको रिप्लाई मिलेगा। तो यहाँ पर ईमेल डाल दीजिए और इसके बाद आप नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। आपसे संबंधित और भी इंफॉर्मेशन मांगेगा और सबमिट कर देना, बस इतना करना है और कुछ नहीं। तो जैसे ही फ्रेंड्स आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो फिर से आपको यहाँ पर अपनी डिटेल्स देनी होगी, मतलब कि आवेदक का नाम क्या है। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि RTI में आपका मांगा जाएगा, आपके राज्य का नाम जैसे कि बिहार हुआ, शहरी क्षेत्र आप कहाँ पर रहते हैं, प्रखंड, शहर या गांव, आपका फ़ोन नंबर, लिंग क्या है, मेल है या फीमेल है, मकान नंबर, गली नंबर, या फिर आपका दोस्तों यहाँ पर ज़िला भी डालना है आपको। ज़िला के बाद आपका शहरी क्षेत्र, पंचायत पिन का कोड डालना है, रोल नंबर डालना है, रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है। यहाँ पर सब कुछ फिल कर देना जो जो कुछ है, और इसके बाद आगे बढ़ जाना। जैसे फ्रेंड्स आप आगे बढ़ेंगे तो आपसे यहाँ पर क्या मांगा जाएगा, इंटर रजिस्ट्रेशन नंबर, मतलब कि वहाँ पे आप नहीं डाल पाते तो यहाँ पर ज़रूर डालिएगा और यहाँ पर अपना रोल नंबर डालिएगा, ताकि हम क्या कर सकें, आपका रजिस्ट्रेशन नंबर और आपका रोल नंबर बाकायदा RTI में फिलअप कर सकें, जिससे कि उनको थोड़ा सहूलियत हो आपका डाटा मैच करने में या देखने में। ओके, तो बस डियर फ्रेंड्स इतनी ही प्रोसेस है, इतनी प्रोसेस जैसे ही आप कर लेंगे तो आपको सबमिट का बटन आएगा। अच्छे से डिटेल्स भरना ताकि आपको RTI में कोई प्रॉब्लम ना जाए, और RTI ज़रूर लगाएं। जी दोस्तों, इतनी मेहनत की है, इतना पैसा खर्च किया है, जी जान लगाया है, तो आखिरकार आपको ये तो पता चलना चाहिए ना कि आपको नंबर मिले हैं तो कितने मिले हैं और किस वजह से आपका सिलेक्शन रुक गया है। हम यहाँ पर रीज़न भी पूछेंगे एंड इसके साथ साथ आपके मार्क्स भी पूछेंगे। तब तक के लिए फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक कर दें और अधिक से अधिक जितनी शेयर कर सकते हैं उतनी शेयर कर दीजिए ताकि आपके हर एक भाई बहन तक इन्फॉर्मेशन पहुंच जाए। ओके फ्रेंड्स, लेते हैं आपसे विदा। जय हिंद, जय भारत।